कहिए कैसे हैं आप रिष्टों को कैसे संभालें दिखें जो रिष्टे है ना relationship हमारी जिंदगी में बहुत माइनर रखते हैं और हम कहीं ना कहीं किसी ना किसी रिष्टे से जुड़े हुए हैं जैसे घर परिवार से शुरू जाता है एक single family भी होती है एकल परिवार भी होता है वहां से शुरू हो जाता है mother, father, भाई, बेहन, से होता होता दरानी, जिठानी, चाचा, चाची, नाना, नानी, दादा, दादी अंगिनत रिष्टे हैं और हम कहीं ना कहीं किसी ना किसी रिष्टे से बंदी हुए हैं कहीं बार तो सब कुछ अच्छा चलता रहता है कहीं बार रिष्टो में करवा हटा जाती, रिष्टो में खटास है, तो संभाल के कैसे रखे क्योंकि ये स्वाइठे भी अधिём चाहता है, देखने इसलिए हम सभी चाहते हैं, more the किस साथ बात हैं मैं आपको एक एक करके बताती हूँ कि किस तरे से रिष्टो को ₡ सभाला जास क्या है नुझास। तो सबसे पहले और अज़ग अधर कहा है किा अपना ख्याल रख憋 खाल अपना ख्याल रखी है, हम यह सोचते हैं कि हम तूसरों का ख्याल रखेंगे और अपना ख्याल रखना भूल जाते हैं, तो ज़रूरत इस बात की है कि सबसे पहले अपना ख्याल रखें, जिसे घर का मुख्या है, head of the family, वो कहता है कि मैं पूरे घर का ख्याल रखूंगा, तो जबसे पहले अपना क्याल रखने अपना क्याल तो सब अपनी तरफ से में कुछ फुद एक्तिव रहेंगे कोई दिककत नहीं है और तब ही थोg स福 थूश्थ अफन हत क्या है मुद ही क्या है कुछ काम नहीं कर सकते हम दूसरों का ख्याल स क्या से रखेंगे देखे जैसे हम plane में जाते हैं तो प्लेन में जाते हैं तो वह announcement होती है अगर कोई emergency हो, mask आएंगे उपर, oxygen mask आएंगे तो सबसे पहले आप खुद पहनना फिर दूसरों की मदद करना यह नहीं है कि पहले दूसरों को पहनाने लग जो आपको खुद सांस नहीं आ रहा तो कैसे बाद बनेगी तो इसलिए जरूरत है अपना ख्याल रखने की हर फील्ड में हर मायने में हम कुछ भी काम कर रहे हैं अपना ख्याल रखना तो सबसे पहले है कि खुद का ख्याल रखने जब भी तो दूसरा का रख पाई में फिर दूसरी बात आती है रिष्टों के बारे में सचेत रहे हैं सचेत एकदम जाग रूख एकदम यह सोचिए कि मैंने इनको सहेच के रखना है हम बहुत नेगलेक कर देते हैं तो यह चीज नहीं करनी हमने इसके प्रती जाग रूख रहना है जैसे मान लेजिए एक पौधा है और पौधे को पनपने के लिए उसको अच्छी धूब भी चाहिए अच्छी हवा भी चाहिए अच्छी खाद भी चाहिए पानी भी चाहिए सब कुछ चाहिए जब भी तो वो एक अच्छा पौधा बन देखे लोग कहते हैं कि पैसा संभाल के रखो बुरे वक्त में काम आएगा पर अगर हम रिष्टे सहेच के रखेंगे ना रिष्टे संभाल के रखेंगे ना तो बुरा वक्त तो ऐसे निकल जाएगा तो इसलिए बहुत ज़रूरी है इन रिष्टों के बारे में सचेत रहना जाग रूट रहना, अवेर रहना बहुत ज़रूरी है तीसरा पॉइंट इसमें आता है टॉलरेंस, टॉलरेंस जो कि आज कल देखे नहीं देखती, कितने इंपेशेंट हो गए हैं बाद बाद पर लड़ाई जगडाई चाहे हम सडक पर जा रहे हैं, चाहे हम घर में हैं कोई किसी की बाद टॉलरेंट ही नहीं करता जबकि ये एक ना मंत्र है मतलब जो सारे परिवार को जोड़े रखता है सहन शीलता, सहन शक्ती ये जो चीज़े हैं ना ये कोई बोल रहा है हमें रियक्त नहीं करना देखें, एक सीधी सी बात है कि जहां तर्क होता है तर्क, बोलना बढ़ जर्क के बोलना, बहुत बोलना तर्क, वहाँ पे नर्क है तर्क जो है नर्क का दवार है और जहां पे हमने समर्पन कर दिया वो स्वर्क का दवार है तो बहुत ज़रूरी है इन चोटी-चोटी सी चीजों को सम्मिदना मैंने बहुत पहले एक बात भी पड़ी थी प्रसंग भी पड़ा था कि ना एक पांच पीडियों का परिवार होता है मतलब जैसे होता है ना कि फादर सन फिर उनके आगे पोते फिर पर पोते मतलब इस तरह का पांच पीडियों का परिवार चल रहा था तो एक राजा को बहुत हरानी होती है कि यहां तो मेरी एक रानी है उससे मेरा इतना जगड़ा होता है और यह पांच-पांच पीडियां इतनी जॉइंट फैमिली एक तो होदा हैं कि सिंगल परिवार होग है एक जॉइंट फैमिली हो और यह तो great कि यह कैसे रहते हैं और कभी भी किसी के चेहरे पे शिक no.ra कैसे हैं यह इनका राज कुशी का राज क्या है यह मिल जूलके रहने का राज क्या है तो जो सबसे agit आदमी थे, उनके पास जाते हैं राजा, और पूछते हैं, क्या राज है? आप जो इतना खुश रहते हैं, क्या मंत्र क्या है? हमें भी बताईए, हम भी ऐसे अपलाए करेंगे तो वो paper pen मगाते हैं, क्योंकि बहुत agit होते हैं, बोलने सकते तो उसमें सिरफ एक ही चीज लिखते हैं सहनशीलता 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 यह लिखे देते हैं रागाग कि अगर सहनशीलता है किसी में भी सहनशीलता है तो परिवार ही नहीं अगर हम राश्ट की भी बात करें तो राश्ट भी मिलके रह सकता है पर problem के आती है कि tolerance नहीं है ये रखनी रिष्टे अगर संभालने है तो tolerance रखनी बहुत ज़रूरी है चौथा point इसमें आता है respect का देखिए respect तो बहुत ज़रूरी है हम अगर दूसरों को respect देंगे तब ही मिलेगी हमें बहुत अराम से respectfully आदरमान देके काम करना चाहिए परिवार को संभलना चाहिए देखिए respect में हम अलग-अलग चीज़े कर सकते हैं जैसे कि हम किसी की बात सुन रहे हैं तो समझ लेजे कि हम उसको respect दे रहे हैं हम किसी की feelings को समझ रहे हैं तो समझ लेजे कि हम उसको respect दे रहे हैं सुनना, बोलना, माफी मांगना, माफ करना, एक दूसरे को appreciate करना ये सब बहुत ज़रूरी है देखिए कितने जगडे मैं अगर husband wife की बात करूँ तो इस बात से होते हैं कि ladies का ये कहना होता है कि husband के पास time ही नहीं है वो हमसे बात ही नहीं करते तो कितनी ज़ादा वो ladies negativity में चली जाती है तो husbands को भी ये चाहिए कि time दे चाहे आदा घंटा चाहे एक घंटा पर उनकी सुने ये बहुत ज़रूरी होता है देखिए ये जो चीजें है ना एक हम अगर रिष्टों को संभाल के रखना चाहरे है तो ये चीजें apply करना जिन्दी में बहुत ज़रूरी है पांचपा पॉइंट इसमें आता है team work का आप ये सोच रहूंगे team work, team work तो हमने office में सुना है भी मिलके कोई project कर रहे है तो चलो team बना ली और सफल भी हो रहे है घर में भी होता है देखिए मैं आपको एक simple से example देती हूँ कि 5-6 लोगों की एक family है और उस family में किसी guest ने आना है ठीक है अच्छा सारा काम एक ही lady house wife जो है वो कर रही है वो क्या कर रही है पहले तो उसने सफाई की सुबह उटके सफाई की घर की फिर उसके पास अपको नाचसा बना के दिया फिर वो market जाएगी market से वो shopping करके आएगी जो खाना रात को बनाना है जहां पर guest आ रहे है फिर वहां से सारा समान खरीद के फिर खाना बनाएगी फिर उसके बाद सारी table लगाना फिर serve करना सब को खाना खिलाना रात को बरतन दो के सोना यहीं पर अगर teamwork होता मिल के काम कर रहे होते सबने अपनी अपनी duties बांट लिए होती कि मैंने मार्केट जाना है मैंने सफाई करनी है मैं जब guest आएगे उनको मैं serve करूँगा इस तरह से करते तो tension का नामों निशान नहीं रहता ना एक अकेली lady को बहुत ज़ादा burden उठाना पड़ता सब कुछ अराम से हो जाता जैसे माल लीजे एक family में एक आदमी बिमार है वो hospital में अब एक ने ये कह दिया कि मैं तो हमेशा इनी के पास बैठूँगा एक ने कहा कि मैं किचन में संभालों की और जो भी अच्छा खाना है लाइट खाना है जो उनको जाना है वो मैं बनाऊंगी एक ने कहा कि जो भी घर पर गयास आते हैं हाल चाल पूछने के लिए जैसे आते ही हैं कि कोई बिमार है तो मैं उनको एटेंड करूँगा तो काम बाट लिया तो टेंशन ही नहीं रही ना जैसे मैं बोल रहे थी कि अगर हम रिष्टों को सहिच के रखेंगे रिष्टों को संभाल के रखेंगे तो बुरा वक्त ऐसे निकल जाएगा तो बहुत ज़रूरी है कि मिल के काम करना मिल के अगर एग घर में साहस रहती है बहू रहती है तो अगर हम अगर करेंगे तो उस चीजह का तो मतलब बिल्कुल इजी नहीं हो जाएगा कोई टैंशन नहीं कोई डिमाग में प्रेशर नहीं कुछ नहीं सब-कुछ हराम से हो जाएगा पर जहाँ पर साहस बैठी हुई है, और पर दिया जा रही है, तो उससे क्या होगा कि अकेली बहु कितना काम करेगी, कहां तक करेगी, तो बहुत ज़रूरी है कि मिल जूल कर, एक टीम बना कर काम करना, छेटा पॉइंट इसमें आता है कि सोशल मीडिया से दूरी, सोशल मीडिया से जैस कया भागा दो, खाना लगा दो, वो सुनी ने रहे, वो अपना नट किये जा रहे, वोटसब किये जा रहे, जाऑ बात पर धहने ने दे रहे, ह,,… poison एक लड़का है वह बहुत समय के बाद अपने पेरेंट सभाय ऐसा करता है जैसे बहब जोब करता है तो वह आते ही क्या है फोटो की खाल मोदै आप लिफ लेएह मैं गएर है वह जब को पर अजोड थे वह बहुत से लाग यह पर प्लूड कर देता है उनको तो यह है कि बेटा इतने दुनों बाता है बैट के बाते करें हमसे रख दे इसको सारे सारे टाइम साथ ही तो रहता है यह मुबाइल मुवा मुबाइल साथ ही तो रहता है रख दे थोड़ी देर थोड़ी देर हमसे बात कर ले यही तो चाहते हैं यही नहीं समझते हैं तो रिष्टो को अगर संभाल के रखना है, तो जब हम घर पे हों, तो हम सिरफ physically नी, mentally भी present हो, दिमाग कही हो चल रहा है, हम घर पे बैटे हैं, हाँ हो करने, इसका कोई फायदा नहीं है, तो बहुत ज़रूरी है, इस बात का रिष्टो को अगर सहेच के संभाल के रखना है, तो हम physically तो हुई हो, mentally भी बहुत ज़रूरी है, वहाँ पे present रहना, साथवा point आता है, देखिए, जहाँ पे हम बात करते हैं, net से दूरी बना के रखो, net जहाँ पे बहुत time लेता है लोगों का, busy हो जाते हैं लोग, phone पर सारा समय, chatting, messages, ये वो लगे रहते हैं, तो उसमें ए ये सबसे बड़ी problem है, तो मेरा next point, साथवा point इसी बारे में है, कि विश्वास होना बहुत जुरूरी है, हम, ये सबसे बड़ी problem है ये phone से आती है, mobile से, कितनी ladies जैसे यहाँ पे भी, मेरे पास comments में भी लिखते हैं, तो mobile को ही दोश देते हैं, कि सबसे बड़ी problem ही है, husband किसी trust नहीं है, life में, अपने रिष्टों में trust नहीं है, बताइए कैसे बाद बनेगी, विश्वास ही नहीं होगा, तो कैसे बाद बनेगी, कितनी ladies कहते हैं, मैंने उनका phone चेक किया, किस ले किया, रिष्टों को अगर संभाल के रखना है न, तो विश्वास रखना, विश्वास करना बहुत ज़रूरी है, नहीं तो खतम, सब खतम, the end, बहुत ज़रूरी है, एक बार विश्वास कर लीजिए, मान लीजिए, और अगर बात करते हैं, देखिए, अगर कोई lady office जाती है, वो किसी से बात करती है, तो बात तो simple way में भी हो सकती है, ज़रूरी नहीं होता है, और अगर बहुत जादा कोई confused है, फिर बैट के बात करनी चाहिए, पर इस तरह से react करना और शक करना, हमें अगर रिष्टे संभाल के रखने हैं, तो हमें उसके प्रती loyal रहना पड़ेगा, ये बहुत ज़रूरी है, वो कहते भी हैं ना कि रिष्टे खून के नहीं एहसास क और अगर एहसास नहीं है, तो अपने भी अजनवी, ज़रूर सोचेगा इस बारे में, और वैसे आप क्या सोच रखते हैं, रिष्टो को कैसे संभाल के रखते हैं, या आप किस तरह से संभाल के रखते हैं, ज़रूर बताइएगा, आपके कमेंट्स का मुझे इंजार आए किया, तो प्लीज कर लीजेगा, और सब्सक्राइब करने के साथ साथ ना, इसमें जो एक पैल का बटन है, ये भी दबा दीजेगा, ताकि जब भी, जैसे ही मैं कोई वीडियो अपलोड करती हूँ, आपके पस नोटिफिकेशन या मैसिज आ जाए, और अगर आपको ये वी ये भी कर लीजेगा, ठीक, बाए